बोजपूर में पवन सिंग को ऐसे ही पावस्टार नहीं कहा जाता। अगर आपको बता दे अगर आप पवन के फैन है तो आपको पता है कि उनकी फिल्मों में आपको क्या मिलेगा फूल टू एक्शन और यह फिल्म जैहिंद पूरी एक्शन पैक्ट फिल्म है और साथ ही साथ दमदार डायलोग तो चलिए अब बात कर लेते हैं इस छोटे से ट् वो हिंदुस्तान में रहते हैं और मधू शर्मा उनकी प्रेमिका का रोल निभा रही है जो की पाकिस्तान में रहती है तो भाई आपको पता चल गया होगा कि स्टोरी क्या है स्टोरी यही है कि हिंदुस्तानी लड़का है पाकिस्तानी लड़की से प्यार करता है और इन दोनों के प्यार में आ जाती है सियासत तो भाई पूरा माजरा आपको समझ में आ गया अगर नहीं समझ में आया तो सनी देवल की फिल्म बॉडर याद है अगर आपको याद है तो आप समझ लिजिए कुछ-कुछ आपको उसी चीज का मिक्षर जैहिंद फिल्म में देखने को मिलेगा वैसे सनी देवल के बहुत बड़े फैन है पवन सिंग यहाँ पवन सिंग की इस फिल्म में एक नहीं आपको कई हिरोईने मिलेंगी मदो शर्मा इसमें लीड रोल में है अकांखशा अवस्ती सेकेंड लीड में है थार्ड लीड में है प्रियंग का पंडित यानी की गारगी पंडित और एक स्पेशल नंबर किया है लुलिया यानी निधी छाने अब बात कर लेते हैं फिल्म के डायलोग की भाई इतनी भारी भरकम डायलोग बिलिवरी पवन सिंग के अलावा भोजपुरी इंडस्ट्री में और कोई नहीं कर सकता पाकिस्तान के खिलाफ और जितना दहार के बोल सकते हैं उतना दहार के कोई नहीं बोल सकता वो भी पाकिस्तानी सरजमी पर जी हा, अपना हिंदुस्तानी बाक्या छोरा पवन्सिन जाता है और पाकिस्तान की वाट लगा के उसी की धर्ती पर रिटन हिंदुस्तान अपनी हिरोईन को लेकर वापस आता है फिल्म में कॉमेडियन के तौर पर संजय पांडे की भूमी का भी बड़ी ही दिल्चस्प है आप उनके इस रोल को ग्रेशेड रोल भी कह सकते हैं यानि की थोड़ा सा कॉमेडी, थोड़ा सा निगेटिव, थोड़ा सा पॉजिटिव लेकिन ओवराल उनका तोतलापन आपको बहुत ही अच्छा लगेगा, अब बात कर लेते हैं फिल्म की हिरोईन मदु शर्मा की, भाई मदु शर्मा के एक्टिंग की तारीफ के लिए तो तालिया बजाने चाहिए भाई वो भोजपुरी की एक ऐसी कलोथी एक्ट्रेस हैं, जिनके पास एक्टिंग है, ग्लैमर है और साथ ही साथ बहुत ही बेपना खुबसूरती है, जिसका पूरा मिक्स्टर भोजपुरी आप परदे पर धमाका करने के लिए काफी है वैसे आपको बता दे, मदुशर्मा और पवन सिंग की जोड़ी जब भी भोजपुरी आप परदे पर आती है, धमाल मचाती है अब बात कर लेते हैं फिल्म के विलन की, तो भाई यह फिल्म के विलन की यह पहली भोजपुरी मुवी है और काफी मजह हुए एक्टर है मीर इससे पहले उन्होंने बॉलिवुड की दो बहतरीन फिल्मे की है, पहली है बजरंगी भायजान और दूसरी है केसरी आपको बता दे कि फिल्म के ट्रेलर को बहुत ही अच्छा रिस्पॉंस मिल रहा है और इस पेशल भोजपुरी इस ट्रेलर को सारे तीन स्टार देता है भोजपुरी जगत के होट और मसालेदार गोसिप के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलिए कर दो